तो हेलो फ्रेंड्स, आ गया मैं एक और नई वीडियो के साथ। तो यहाँ पे फिलहाल मेरा आप स्कोर देखोगे तो 24,300 हो चुका है और ये मेरा 17 तारीख का स्कोर है जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 17 तारीख को मैं कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आपको पता होगा मैं बता के रखा था कि 18 तारीख को मेरे को हॉस्पिटल जाना पड़ेगा और उधर पता नहीं मेरे को कितने दिन लग जाएंगे, मतलब वीडियो वगैरह बिल्कुल भी बनाने का मेरे को टाइम नहीं मिलेगा, बना भी नहीं पाऊँगा, शायद गेम भी नहीं खेल पाऊँगा मैं। और अभी तो फिलहाल मेरे छः सौ बुइया भी कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन जब आप ये वीडियो देखोगे तो I think मेरे ख्याल से 700 बुइया भी कंप्लीट हो जाया रहेगा, क्योंकि मेरे ख्याल से ये वाला वीडियो मैं 20 तारीख को डालूंगा, जहां तक मेरे को लग रहा है, हाँ 20 तारीख को डालूंगा और 3 दिन में तो 100 बुइया हो ही जाएगा। लेकिन इतना तो मेरे को पता है कि जब तक कि मैं वापस नहीं आ जाता तब तक मेरा आईडी I think मेरे ख्याल से पूरा रात ऑफलाइन रहने वाला है, क्योंकि जो मेरे आईडी से खेलते हैं वो लोग रात में खेल नहीं पाते, मतलब कि नींद के आदी है भाई। और एक बार अगर आपको याद होगा मैंने अपने वीडियो में बताया भी था कि एक बंदा जो खेलता है वो तो भाई गेम खेलते खेलते ही रात में सो जाता है, तो उसके चक्कर में काफ़ी ज़्यादा बार आईडी ऑफलाइन भी होता है। इसलिए रात में तो मैं ही गेम खेलता हूँ, लेकिन उधर हॉस्पिटल में गेम खेलना तो बहुत मुश्किल होगा, मतलब पता नहीं आगे चल के क्या होगा। लेकिन हाँ अभी के टाइम पे लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रहा है, मैं आप लोगों को एक एक चीज़ बता भी नहीं सकता। तो देखते हैं अभी आगे चल के क्या होता है, कब तक ये सब सही होता है। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है, इस टाइम पे आप लोग देख ही सकते हो। अब एक चीज़ ना मैं आप लोगों से थोड़ा सा सजेशन लेना चाहता हूँ, क्योंकि अभी के टाइम पे गेम वेम खेलने में या फिर रैंक पुश करने में बहुत ही ज़्यादा मेरे को दिक्कत आ रहा है। अभी तो फिलहाल मेरे को हॉस्पिटल का चक्कर लगाना पड़ रहा है, लेकिन अभी अट्ठारह तारीख को मैं वापस से जाऊँगा, मतलब कल जाना है हॉस्पिटल, और पता नहीं उधर कितने देर रुकना पड़ेगा या फिर क्या होगा, वो तो जाने के बाद ही पता चलेगा। और इसके बाद मेरे ख्याल से दिसंबर में मेरा सेमेस्टर के एग्ज़ाम भी आने वाला है, मतलब रैंक पुश तो उस टाइम पे मैं बिल्कुल भी कर नहीं पाऊंगा, जो भी है इसी मंथ होगा। और इस मंथ भी कहाँ मैं उतना ज़्यादा खेल पा रहा हूँ यार, हॉस्पिटल की चक्कर लगा रहा हूँ। और फिर उसके बाद मेरा नेक्स्ट मंथ दिसंबर में एग्ज़ाम भी स्टार्ट हो जाएगा सेमेस्टर वाला। कई लोगों को ये भी नहीं पता है कि भाई कि अभी तक मैं पढ़ाई भी करता हूँ, मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है यार, उसके बाद भी मैं पढ़ाई कर रहा हूँ यार। मतलब ऐसा नहीं है कि बस गेम पे ही लगा हुआ हूँ, तो ये मत समझना मैं अभी भी पढ़ाई कर रहा हूँ भाई। मैंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, उसके बाद मैं पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, मतलब पीजी कर रहा हूँ। अभी 2 सेमेस्टर मैंने दिला चुका हूँ एग्जाम, मतलब एक साल हो गया मान सकते हो आप लोग। और अभी दिसंबर हर छः मंथ में एक एग्जाम होता है, 4 सेमेस्टर का होता है, 2 साल का कोर्स है, 4 सेमेस्टर में कंप्लीट हो जाता है। तो 2 सेमेस्टर के एग्जाम तो मैं ऑलरेडी दिला चुका हूँ, जो कि फर्स्ट सेमेस्टर दिसंबर में होता है, देन उसके बाद मैंने सेकंड सेमेस्टर दिलाया था जून में, तो अभी थर्ड सेमेस्टर फिर से दिसंबर में होना है, और उसके बाद फोर्थ सेमेस्टर फिर से जून में होगा। मतलब हर छः मंथ में एक एग्जाम होता है। अब मैं एक एग्जाम बोल रहा हूँ तो ये मत समझ लेना कि मेरे को बस एक ही एग्जाम दिलाना है, मतलब सेमेस्टर वाइज मैं बोल रहा हूँ कि एग्जाम कब कब। वैसे तो 4 सब्जेक्ट है मेरा, 4 एग्जाम होता है एक सेमेस्टर में, तो ऐसा करके बाकी इतना ज़्यादा मैं बोलूँगा नहीं, लेकिन हाँ वैसे भी मैं नेक्स्ट मंथ रैंक पुश तो कर नहीं पाऊँगा। मतलब ये जो पूरा सीज़न है ना बहुत ज़्यादा दिक्कत में जा रहा है, ऐसा आप लोग मान सकते हो, क्योंकि अभी वैसे भी मैं उतना ज़्यादा इस मंथ गेम नहीं खेल पा रहा हूँ, नेक्स्ट मंथ भी नहीं खेल पाऊँगा क्योंकि पढ़ाई वगैरह थोड़ा बहुत करना पड़ेगा। तो अभी के टाइम पे कभी-कभी मेरे दिमाग में ये चीज़ आ रहा है कि इतना ज़्यादा प्रॉब्लम होने के बाद भी मैं इतना ज़्यादा गेम को टाइम दे पा रहा दे दे रहा हूँ, और प्लस दिक्कत भी आ रहा है यार, बहुत ज़्यादा भी हॉस्पिटल वगैरह के चक्कर लगाना पड़ रहा है तो उसमें दिक्कत आ रहा है। नेक्स्ट मंथ फिर मेरा एग्ज़ाम भी हो स्टार्ट हो जाएगा, तो मैं सोच रहा हूँ ये सीज़न क्विट कर दूँ रैंक पुश करना। तो आप लोगों का क्या सोचे या फिर क्या सजेशन मेरे को देना चाहोगे तो एक बार ज़रूर से कमेंट करके मेरे को बताना। और वैसे भी अगर मैं एडजस्ट करना चाहूँ तो ये चीज़ को भी कर सकता हूँ, बाकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है इतना मैं बोलना चाहूँगा, लेकिन ठीक है देखते हैं क्या होता है। बाकी कब तक ये सब सही होगा मेरे को नहीं पता, लेकिन फिलहाल अभी गेम पे फोकस करते चलो यार, ये सब बोलते जाऊंगा तो पता ही नहीं चलेगा फिर वीडियो कब ख़त्म हो जाएगा, फिर आप लोग कमेंट करके मेरे को बोलोगे कि कितना ज़्यादा बोलते हो ऐसा करके। ओके तो इस टाइम पे देखोगे तो मेरे चार किल कंप्लीट हो चुके हैं और अभी भी बंदे काफ़ी ज़्यादा अलाइव है और लॉबी उतना अच्छा भी नहीं आया है, लेकिन हाँ फिलहाल यहाँ पे एक बंदा मेरे को दिखा है, चलो इसको मारते हैं।
Dominating.
Okay तो चलो इसको भी मैंने इस टाइम पे फिनिश कर दिया। लॉबी मेरे को कुछ खास नहीं लग रहा है क्योंकि रात का लॉबी है भाई, रात में वैसे भी मैं गेम खेलता हूँ तो ये रात में ही वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था। I think मेरे ख्याल से ढाई तीन बज रहे होंगे इस टाइम पे। तो फिलहाल यहाँ भी पाँच किल तो हो चुके हैं मेरे बंदे, और भी यहाँ पे मिल सकते हैं ऐसा मेरे को लग रहा है। फिलहाल मेरे को ट्रोगन और एम फोर वन दोनों चीज़ मिल गए, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अच्छी चीज़ तो नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ मेरे लिए अच्छी चीज़ है, अच्छी बात भी है, क्योंकि मैं ट्रोगन प्लस एम फोर वन दोनों में ए, टॉप वन करना चाहता हूँ। तो अभी देखता हूँ कर पाता हूँ कि नहीं। बाकी फ़िलहाल अभी पाँच किल तो मेरे हो ही चुके हैं इस टाइम पे। यहाँ पे पीछे से कोई बंदा मेरे पे फायर कर रहा है भाई। ओके चलो काफ़ी ज़्यादा डैमेज दिया और फाइनली बंदा जो है ख़त्म हो चुका है। इस टाइम पे मेरे छः किल भी हो चुके हैं। अभी मेरे को लग नहीं रहा है कि यहाँ पे कोई बंदा मिलेगा या फिर मिल भी सकता है, क्या पता, लेकिन मेरे को थोड़ा बहुत और लूट वगैरह करना है। वैसे तो मेरा लूट कंप्लीट हो चुका है इस टाइम पे, क्योंकि एम फोर वन चाहिए था जो कि तीन चिप ऑलरेडी हो चुका है। और जोन देखोगे तो अभी भी इधर के साइड पे ही बना हुआ है जोन जो है ब्लू जोन में ही। और किल भी मैंने निकल चुके हैं यार, छः किल मैंने कर लिया स्टार्टिंग में ही, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अभी मेरे को भैया पे फोकस करना है तो यहाँ से थोड़ा बहुत लूट वगैरह कंप्लीट और कर लेते हैं, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास टोकन है। यहाँ पे कौन बंदा फायर दे रहा है यार मेरे को पीछे से, भाई पीछे से ही मारते हैं यार सभी बंदे। उस बंदे ने भी मेरे को पीछे से मारा।
Rampage.
ओके तो चलो इस वाले बंदे को भी मैंने फिनिश कर दिया। अब मैंने एक हिट लिस्ट लिया है, लेकिन यहाँ से मेरे पास अभी भी 700 टोकन बचा है, तो यहाँ से मैं रिपेयर किट ले लेता हूँ, क्योंकि ये काफ़ी काम की चीज़ होता है, वेस्ट को बचाए रखता है और अपने को कम डैमेज भी देता है। और अभी के टाइम पे ना मेरे को एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा कमेंट देखने को मिलता है भाई कि बेस्ट करेक्टर कॉम्बिनेशन बताओ सोलो के लिए, या फिर हम कौन सा करेक्टर कॉम्बिनेशन लगा के खेले। तो करेक्टर कॉम्बिनेशन के ऊपर मैं ज़्यादा इसलिए बात नहीं करता हूँ क्योंकि इसके पीछे भी एक रीज़न है, क्योंकि हर किसी का गेम प्ले अलग अलग होता है भाई। मतलब मेरा जिस तरह से गेम प्ले उसके हिसाब से मैंने अपना करेक्टर स्किल लगाया है, बाकी आपका जैसा गेम प्ले है भाई उसके हिसाब से आपको अपना करेक्टर स्किल चूज़ करना चाहिए। और अभी चलो मैं आपको एक चीज़ इसके ऊपर भी थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। जैसा कि मेरा गेम प्ले उसी उसके हिसाब से मैंने अपना करेक्टर कॉम्बिनेशन लगाया है। अगर आपने नोटिस किया होगा ना, जब भी मैं वीडियो डालता हूँ उसमें तीन करेक्टर स्किल एकदम मतलब कॉमन चीज़ होता है। एक तो है मारो, दूसरा है लुकेटा और तीसरा है के। के करेक्टर तो वैसे भी मैं छोड़ता ही नहीं हूँ कभी, प्लस मारो को भी नहीं छोड़ता हूँ और लुकेटा भी एकदम परमानेंट जैसा है। और उसके बाद फिर बच जाता है एक चौथा स्लॉट जिसमें मैं अलग अलग करेक्टर कॉम्बिनेशन कभी कभी लगा लगा के खेलता हूँ, इसको चेंज करता ही रहता हूँ। मतलब ये मूड के ऊपर डिपेंड करता है, प्लस गेम उस दिन कैसा जा रहा है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, प्लस मतलब इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट भी मैं करता रहता हूँ कभी कभी। तो एक्सपेरिमेंट तो नहीं बोल सकता, लेकिन कभी कभी मैं इसमें हैटो लगा के खेलता हूँ, कभी कभी एंड्रयू लगा के खेलता हूँ, तो कभी कभी लूना को भी मैं यूज़ करता हूँ, तो कभी कभी मैं जस्टिन बाइबर का भी यूज़ करता हूँ। लेकिन अभी के टाइम पे मेरे को एक चीज़ का घमंड तो जरूर है, आप चाहे जो भी बोलो, क्योंकि मैं ना तो अभी के टाइम पे नैरी यूज़ करता हूँ, ना ही सोनिया यूज़ करता हूँ और ना ही मैं दिमित्री का यूज़ करता हूँ, जो अभी के टाइम पे एकदम ज़्यादा ट्रेंडिंग करेक्टर कॉम्बिनेशन है, क्योंकि सभी लोग इसी करेक्टर कॉम्बिनेशन का अभी के टाइम पे यूज़ कर रहे हैं। और बहुत ज़्यादा मेरे को ये चीज़ भी कमेंट देखने को मिलता है कि आप आप भी मतलब ये करेक्टर कॉम्बिनेशन के यूज़ करो, मतलब नैरी, दिमित्री प्लस सोनिया, ये सारा चीज़ लगा के आप भी खेलो, ऐसा करके मेरे को काफ़ी ज़्यादा कमेंट देखने को मिलता है। लेकिन ये करेक्टर कॉम्बिनेशन मैं लगा के तो खेल सकता हूँ, लेकिन दिक्कत ये है कि मैं गाली खाना चाहता नहीं हूँ, क्योंकि भाई ये सब करेक्टर कॉम्बिनेशन से जब लोग बचते या फिर कुछ भी होता है ना, तो लोग गाली ज़रूर देते हैं सामने वाले बंदे का। तो ये मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि कोई बंदा मेरे को कुछ गलत बोले, मतलब वैसा नहीं है, लेकिन गेम गेम की तरह है, वो बात अलग है, लेकिन फिर भी मेरे को अच्छा नहीं लगता। और इससे बढ़ के भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि ये सब एक तरह से अगर आप देखोगे ना तो ये पूरा पूरा अनफेयर है यार। मतलब बंदा एक बार मर जा रहा है, उसके बाद भी जिंदा होकर सामने वाले बंदे को मार रहा है। ये इंजेक्शन थोड़ा अलग बात है, वो बात अलग है इंजेक्शन लेना, लेकिन ये बहुत ज़्यादा गलत बात है, मतलब इसलिए मैं यूज़ नहीं करता हूँ इसको, क्योंकि ये जो करेक्टर कॉम्बिनेशन है ना, ये मेरे को थोड़ा सा अनफेयर लगता है, इसलिए मैं वो करेक्टर कॉम्बिनेशन का यूज़ नहीं करता हूँ। अब मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि जो लोग भी इसको यूज़ करते हैं वो लोग मत करो या फिर आप लोग अनफेयर कर रहे हो, ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मेरे को ये चीज़ करना अच्छा नहीं लगता, बस इसीलिए मैं इस करेक्टर कॉम्बिनेशन का यूज़ नहीं करता हूँ। I think इसके ऊपर में मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, अभी टॉपिक चेंज करते हैं। फिलहाल मेरे बारह किल कंप्लीट हो चुके हैं और मैंने ग्रोजा को भी उठा लिया है, लेकिन अभी के टाइम पे मैं ग्रोजा का यूज़ करना ही छोड़ दिया। वो तो मेरा एम फोर वन में काफ़ी ज़्यादा किल निकल गया था, उसके चक्कर में मैंने गन को स्विच कर लिया, ग्रोजा पकड़ लिया। लेकिन अभी के टाइम पे मैं ग्रोजा को बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं ग्रोजा में टॉप वन तो चल रहा हूँ। मेरे ख्याल से ये वीडियो मैं संडे को डालूंगा या फिर मंडे को मेरे को नहीं पता, लेकिन अगर मंडे को डालूंगा तो कंफर्म है मेरा टॉप वन का टाइटल उतर जाएगा ग्रोजा से, क्योंकि मैं ग्रोजा का यूज़ नहीं कर रहा हूँ। लेकिन जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ मतलब कि सत्रह तारीख को, तो उस दिन तो मैं ग्रोजा का टाइटल मेरे पास टॉप वन का है, तो इसलिए ऐसा मैं बोल रहा हूँ। लेकिन चलो ठीक है, अभी मेरे तेरह किल भी कंप्लीट हो चुके हैं। बंदे देखोगे तो चार ही बंदे अलाइव है भाई। और यहाँ पे मैं लूट करने पे लगा हूँ क्योंकि मेरे को नॉर्मल मेडिकिट फेंक के सुपर मेडिकिट उठाना था। अब यहाँ पे एक बंदा है मेरे ख्याल से, क्योंकि मेरे को फायर आ रहा है ऊपर की तरफ बंदा है ऐसा करके, मतलब वो छत के ऊपर बंदा है ऐसा मेरे को लग रहा है। तो फिलहाल देखते हैं, ये मेरे फायर, भाई ये तो नीचे आ गया है भाई, या फिर ये नीचे में ही था क्या बंदा? मेरे को लग रहा था ये बंदा ऊपर में था। ये बंदा मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि ये बिल्कुल भी मेरे को पीक उतना ज़्यादा दे नहीं रहा है, एकदम कवर फायर दे रहा है, मतलब उतना ज़्यादा ओपन में ला नहीं रहा है अपने आप को। चलो अभी देखते हैं, ये इसको तो जोन में आना पड़ेगा। तो चलो फाइनली इस वाले बंदे को मैंने, डेड डेविल नाम था क्या बंदे का, जो भी नाम था उसको तो मैंने हेडशॉट के साथ फिनिश कर दिया था। और अभी एक और मैंने मिशन लेके रखा है, वो बंदा राइट साइड में है, लेकिन हम दोनों को छोड़कर अभी भी एक और बंदा बचा है भाई, जो कि जहाँ तक मेरे को लग रहा है लेफ्ट साइड में होगा, क्योंकि लेफ्ट साइड में एक घर में जो जोन के अंदर में दिख रहा है, शायद वो बंदा वहीं पे कैंप कर रहा होगा, क्या पता। लेकिन चलो ठीक है जो भी है। तो अभी देखोगे तो मेरे चौदह किल तो कंप्लीट हो चुके हैं और इसकी वजह से मेरे को हवा में नहीं उड़ना है, मेरे को बुइया लेना है। सामने एक बंदा दिखा, जैसा कि मैं बोल ही रहा था भाई जोन के अंदर एक घर है वहाँ पे हो सकता है, तो ये बंदा इधर के साइड पे ही है, लेकिन अपने को राइट वाले बंदे को भी ध्यान में रखना पड़ेगा, अगर इस पर फोकस किया तो राइट वाला बंदा मार देगा। एक मिनट, यहाँ से हेड दिखता है इसका। ओके चलो फाइनली बंदा ख़त्म हो चुका है। तो ये एक ट्रिक मान सकते हो कि वहाँ पे एक बंदा है अगर उस वाले घर में, तो आप पत्थर के ऊपर चढ़ो और उसका हेड दिखता है पत्थर के ऊपर चढ़ने से। ये ट्रिक मेरे को तब पता चला जब मैं वहाँ पे घर के अंदर, मतलब मैं खुद उस वाले बालकनी में कैंप कर रहा था, एक बंदा ऐसे पत्थर में चढ़ के मेरे को हेडशॉट मार दिया। और उस टाइम पे मेरे को लग रहा था कि वो बंदा मेरे को मार नहीं पाएगा क्योंकि मैं कवर में हूँ, ऐसा मेरे को लग रहा था, लेकिन वो बंदा मेरे को हेडशॉट मारा, भाई मैं हैरान रह गया। तब जाके ये ट्रिक मेरे को थोड़ा सा पता चला, तो उसका मैं भी यूज़ करता हूँ जब भी ऐसा सिचुएशन आता है तो। तो फिर यही था आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।